Hey friends, welcome to step traders, इस वीडियो में बात करेंगे, कौन-कौन सी हैं वो applications, forex platforms, जिने RBI ने अभी ban करा है, अभी recently RBI ने 48 applications platform ban करें हैं, forex trading कर रिगार्डिंग, binary trading कर रिगार्डिंग, so इस वीडियो में वही सब देखेंगे, इस से पहले भी मैंने एक वीडियो बनाई है भी recently, उसका ल करेंगे, उससे पहले last year February में भी करेंगे, so हर 5-6 महिने में क्यों ऐसे RBI करता है, उसके क्या फायदे हैं, क्या नुकसान है, और क्या reason है जो RBI इस तरह बार-बार applications ban करता है, forex trading कर रिगार्डिंग, क्या forex trading का हमेशा बंद हो जाएगी या नहीं, उस वीडियो में मैंने वो सब बताया है, उसका link में नीचे दे दूँगा, वहाँ से जाके आप देख सकते हैं, अभी इस वीडियो में देखते हैं, यह हमारी, मैंने एक ही page खोल रखा है, इसका भी link में नीचे description में दे दूँगा, financial express का, यह हमारे 10th of February को मारे news आई थी, इसमें सारे हमारे brokers listed है 48 हैं यहाँ पर, खाली broker ही नहीं है, कुछ platforms भी हैं, जो अभी हम one by one देखते हैं, अलपरी, बहुत बड़ा broker है, एक टाइम पे इसका बहुत नाम थे 2015-16 के पास, उससे पहले अलपरी के इंडे में काफे clients रहते थे थे उस टाइम, ठीक है, ever trader, binomo, binomo में आप में सब बहुत सारे लोग trade करते हो, मेरे पास comment आते हैं कि by no no, UPSA deposit, Twitter भी देता है, क्या हमें trade करने चाहिए या नहीं, so उसके लिए आप में टेलिग्राम पे contact कर सकते हैं, या फिर आप मेरे टेलिग्राम चैनल ज़रूर join कर लेजी, क्योंकि जैसे जो भी update आती है, वहाँ पे सबसे पहल चाहिए या रोग देनी चाहिए, या अब हमें कैसे trade करनी है, XNX के बाद में forex.com, forex.com, India में इतना use नहीं है, India में इसके इतने clients नहीं है, but yes, ये भी काफी अच्छा broker है, then, FTMO, FTMO एक prop firm है, हम सब को पता है, सबसे पहले और सबसे पुरानी prop firm आई थी, ठीक है, सबसे अगर आपको पता है, FX Street कोई भी broker नहीं है, ये एक platform है, news providing platform, forex के regarding, ये एक broker नहीं जिस पर हम trade कर सकते है, FX Street की application भी है, इनका platform भी है, website भी है, और ये सिर्फ एक news based है, तो RBI ने इसे भी include करा है, क्यों करा है, क्यों नहीं करा है, ये तो RBI को ही पता है, but FX Street कोई भी ऐसी application नहीं है, जिस पर trade होती है, directly, so you can see, RBI ने उन्हें भी इसमें include करा है, जो trading के लिए नहीं है application, जो इस पर trading ही नहीं हो सकती है, उन्हें RBI ने include करा है, ठीक है, so उसके बाद में हम देखते हैं, iForex या फिर IC market या फिर IQ option, IQ option binary का है, as like binomo, ठीक है, और iForex या फिर IC market, या Hot Forex, ये काफी अच्छे लेवल के broker है, इन पर मैं खुद पहले trade करता था, बट अभी मैं XNX पर और XM पर trade करता हूँ, और अगर आप पर नहीं है, XM का या फिर XNX का account, so आपके लिए link नहीं मैंने निचे description में दे रखा है, आप महाँ से जाके join कर सकते हैं, but यहाँ पर आप देखोगे, उन्होंने सभी apps को almost ban करा है, जितने भी platforms और trading के, इस बार सब को उन्होंने include करा है, Octafx, Octafx के तीनों platform को उन्होंने include करा है, Octafx के कुछ टाइम पहले, applications भी ban हो गए थी, Play Store से और XNX की भी हो गए थी, उन्होंने फिर उसके alternative applications निकाले थी, उसके भी मैं Octafx.com, firayaoctafx.net, अब इसका है sub domain high.octafx, so इस बार RBI ने सभी को include करा है, उन्होंने किसी को भी नहीं छोड़ा है, हमने उपर देखा, न्यूजिस को भी, न्यूस platform को भी, यहाँ पे, and last में देखेंगे हम, MT4 and MT5, it's just a third party platform, इस पे हम trade करते हैं, हम अपने पैसा deposit कभी भी MT4 या MT5 में करते ही नहीं है, यह शिरिफ एक trading platform है, जिस पे हम अपने trades execute करते हैं, ठीक है, इस बार आप सारे नाम है पर देख सकते हूं, Tickmill B, Cortex B, XTBB, XMB, Allum Trade B, TD Ameritrade, TD Ameritrade इतना बड़ा level का broker है, US में सबसे जाले trades आईगास इसी पे ही होती होंगी, ठीक है तो TD Ameritrade, से FB Forex.com, US के brokers हैं, इस बार RBI ने सब को include कर रहा है, बट RBI ने क्यों कर आई, question यह उठता है, RBI चाहता है कि वो जितना भी उसका Forex Reserve है, वो इंडिया से भार ना जाए, क्योंकि trading के लिए हम लोग काफी बार सीखते नहीं है, फोमों में आके किसी ने signal दिया, महां से हम उसक Forex trading का regarding, इतना estate token action ले रही है, बट अगर आपको अभी भी trade करना है Forex में, then you can continue to do that, बट आप किसी के through करिये, आप directly मत करिये, जैसे आप suppose करो Octafx पे, XNX पे, या फिर XM पे, या किसी भी broker पर अगर आप करते हो, तो आप अभी क्या करते हो, आपने direct महा पर अकाउंट open कर ठीक है, आपको जो भी issue आया, आपने उनकी chat पर उनसे call बे बात करी, call का तो option कोई नहीं देता है, call का options मेरे clients के पास है, बस जो XM trade करते हैं, जो अभी हम वीडियो में आगे बात करेंगे, so suppose करो आपने XM में deposit करो, और Octafx में आपने deposit करो, और Octafx ने आपको deposit में कुछ issues आपको deposit के बाद में, sorry, आपको withdraw में कोई issues दिये, आपको withdraw नहीं आया, दो दिन, ती दिन हो गया, so आपके पास हाँ पर कोई भी option नहीं बसता है, आपको सिर्फ वेट करना पड़ेगा, उनसे chat पर ही बात करनी पड़ेगी, but अगर आप हमारे थुरू XM पर या Octafx पर या X हम directly आपकी call arrange करा देंगी, अगर आप XM पर trade करते हो, हमारे थुरू, हमारे साथ रहके, XM पर तो XM पर मेरे सारे clients के लिए calling का feature available है, आपको कोई भी issue आती है, you can just tell me directly on the telegram, telegram का भी link में इसे description में दे रखा है, आप हमें बोलेंगे कि यह issue आ रहा है, मैं directly आपकी account manager से आप कैसे deposit करना है, कैसे withdraw करना है, कोई भी XYZ issue आता है, then it's our responsibility, यह हमारी guarantee है कि आपको इसमें कोई भी problem नहीं होगे और आपका सारफंट safe होगा, क्योंकि हमारे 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 direct contacts है, so अगर आपने XM पर यह XNX पर account नहीं बना रखा है, तो link में नीचे description में दे रखा है, वह आप हमें contact कर सकते हैं, उसमें we will try our best, ठीक है, so इस तरके इनोंने सारी applications को बहन करा है, even तो platforms को भी, news platform को भी and trading platform को भी, reason इनका सेम है, कि यह चाहते हैं कि आप लोग forex trading के लिए पैसा कोई भी भार मत भेजो, क्योंकि आप में से maximum losses करते हो, क्योंकि आप लोग सीख करते हो काफे सारे लोग ऐसे होते हैं कि वो इस intuition से आते हैं कि आज पैसे हैं पर double triple कर लेंगे, उनना आज यहां पर डाला है पैसा, तो कल आपको 100 dollar के 200 dollar के 500 dollar हो जाएंगे, बट ऐसा नहीं है, forex is like a business, as like businesses होते हैं, इसमें losses भी होते हैं, ऐसे forex में loss होता है, बस हम उने manage करना है, ठीक है, and second is, अगर आपका fund छोटा है, let's say कि मेरे पास ऐसे काफे मैचिती जाते हैं कि मुझे 50 dollar deposit करना है, मैं 100 dollar से trade करना चाहता हूँ, तो क्या मेरे पे भी को issue होएगा, मैं इसका file कैसे करूं, ITR, क्या मेरे पे income tax की को rate पड़ेगा, या इस तरह की questions, so first of all, अगर आपका deposit चोटा है, suppose करो कि आपको 200 dollar, 500 dollar, या 1000 dollar है, so don't worry, उसमें आपको कोई बीच्व नहीं होगा, यह मैंने अपनी पहले वीडियो में बता रखा है, but अगर आपका fund बड़ा है, suppose करो कि आपको 5-10-10 dollar का है, या कल को आप बड़ा deposit करना चाहते हो, तो उसके लिए कैसे planning करनी है, उसके कैसे tax देना है, so उसके लिए मैंने पहले वीडियो बना रखे यह वाली taxing की, टेक्सिस को ऊपर मैंने पहले 2-3 वीडियो डिटेल में cover कर रखा है, वो आप वीडियो जाके देख सकते हैं, उसका बे लिंक में निचे description में, और उपर i button में दे दूँगा, so अगर account है आपका, 200-500,000 डालर का, then don't worry, को issue नहीं होने का आपको, आप continue to rate कर सकते हो, but अगर आपका बड़ा account है, then आप taxes वाली वीडियो देख लीजिए, वो अभी आपको मैं दे दूँगा, screen पर भी हाँ ठीक है, वहाँ से आपको सारे doubt cover हो जाएंगे, उसमें आपको कैसे tax भर तो like करते हैं, subscribe करते हैं, and bell icon press करते हैं, so that आपको मिल जाएं, सारी latest updates सबसे पहले forex and cryptocurrencies की, thank you.